हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? देख रहे होंगे यहाँ लिखा है दिमाग का भोजन। आप बोलेंगे सर ये दिमाग का भोजन क्या है? सर हम लोग खाना तो अपने शरीर में खाते हैं, दिमाग को क्या खिलाएं? सेल्फ मोटिवेटेड रहना। कैसे सेल्फ मोटिवेटेड रहेंगे दोस्त? चूँकि ये सेशन करने का ज़रूरत इसलिए पड़ा दोस्त क्योंकि कुछ बच्चे बार-बार मेरे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर हम लोग खुद मोटिवेट नहीं हो पाते हैं, सेल्फ मोटिवेट नहीं हो पाते हैं, पढ़ाई तो करने बैठते हैं बट दिमाग में अलग-अलग तरह का ख्याल आने लगता है। हमेशा लगता है कि सक्सेस होगा नहीं होगा, क्वालिफाई करेंगे नहीं कर पाएंगे, हम सर एग्ज़ाम बढ़िया से क्रैक कर पाएंगे नहीं क्रैक कर, कर पाएंगे, एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, बहुत सारा तरह का प्रॉब्लम। दोस्त जब बहुत सारा प्रॉब्लम आया तो हमको ऐसा महसूस हुआ कि आपके साथ कुछ शेयर करना चाहिए और हम सबके साथ ये प्रॉब्लम होता है दोस्त। हम सब लोग सोचते हैं कि एग्ज़ाम में हम लोग क्रैक कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, कैसे करेंगे, कितना पढ़ें कितना कम पढ़ें, कितना ज़्यादा पढ़ें, रात को 12 बजे तक पढ़ें, 1 बजे तक पढ़ें, 2 बजे तक पढ़ें, 24 घंटे में कहीं हमको 48 घंटे पढ़ने की ज़रूरत तो ना पड़ जाए। ऐसा नहीं है दोस्त। पता है बहुत सारा दिमाग में जद्दोजहद चलता रहता है, बट जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना दोस्त, दिमाग का भोजन, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हम आपको आज बताते हैं, शेयर करते हैं, चूंकि बताएंगे क्या दोस्त, हम अपनी मन की बातों को आपके साथ शेयर करते हैं। समझने की कोशिश कीजिएगा जो हम बोलना चाहते हैं, मेरी फ्रीक्वेंसी के साथ मैच करवाइएगा अपनी फ्रीक्वेंसी को, ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। इसमें क्या होता है ना दोस्त, जैसे सबसे अधिक जरूरी क्या है, सेल्फ कॉन्फिडेंस। सेल्फ कॉन्फिडेंस दोस्त दुनिया में बहुत बड़ा चीज है, बहुत बड़ा चीज है सेल्फ कॉन्फिडेंस। और जब तक ये आपको नहीं होगा ना, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है कि हम लोग ग्रो कर पाएं। तो आपको ये जरूरी है कि आपके अंदर में सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए कि हम कुछ कर सकते हैं। सबसे पहला तो ये जरूरी है दोस्त, सेल्फ कॉन्फिडेंस। जो काम करें एक सिस्टमेटिक तरीके से करें, अपना पूरा 100% दें। ठीक है दोस्त, अपना पूरा 100% दें, नहीं तो मजा नहीं आएगा। 100% अगर आप नहीं देते हैं तो आउटपुट नहीं दिखेगा दोस्त। उसके बाद जो ख्याल आता है दिमाग का भोजन, जैसे हम लोग अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए क्या करते हैं दोस्त, बढ़िया बढ़िया खाना खाते हैं, हेल्दी फूड लेते हैं, बैलेंस डाइट लेते हैं ताकि मेरा शरीर अच्छा रहे। रोज सुबह उठते हैं, स्नान करते हैं, बढ़िया साफ सुथरा कपड़ा पहनते हैं ताकि कोई बीमारी ना हो।
सुबह उठते ही जूस लेते हैं, दूध लेते हैं, फल खाते हैं ताकि हम अच्छे से रहें। सब बहुत अच्छी बात है दोस्त, क्योंकि हम जानते हैं हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। वेरी गुड, इसमें कोई किंतु और परंतु नहीं है दोस्त, इट इज हंड्रेड परसेंट ट्रू। लेकिन आप अपने दिमाग को स्वस्थ रखने के लिए क्या करते हैं? दिमाग कैसे स्वस्थ होता है दोस्त? आप बोलेंगे सर हम विटामिन ई खा लेंगे, विटामिन वो खा लेंगे, हम, हम सर हमारा शरीर बहुत अच्छा रहेगा, हम ओमेगा थ्री खाएंगे सर, ओमेगा फोर खाएंगे। अरे भैया वेरी गुड, आप सब खाना खाइए, उससे सिर्फ फिजिकल चीज अच्छा रहेगा, मेंटल कैसे अच्छा करेंगे दोस्त? फिजिकल शरीर को तो हम अच्छा करने के लिए हम पचहत्तर तरह का भोजन कर सकते हैं, दिमाग को अच्छा करने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्त? उसको स्वस्थ करने के लिए आपको अच्छे लोगों की संगति करनी पड़ेगी, दोस्ती करनी पड़ेगी, आपको रेगुलर अच्छी अच्छी बातों को सुनना पड़ेगा, आप अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर का बात सुना कीजिए। दिमाग के लिए वो भोजन है दोस्त। आप बिलीव कीजिए, दिमाग तभी स्वस्थ रहता है जब दिमाग को दिमाग के जैसा भोजन मिलता है। हमारे शरीर को शरीर के जैसा भोजन देंगे, हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा। दिमाग को दिमाग के जैसा भोजन देंगे, अच्छे लोगों की संगति होना, अच्छे लोगों के साथ रहना, आपका दिमाग का ग्रोथ होगा। हम लोग क्या बोलते हैं, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। मतलब देख देख के हम लोग बहुत कुछ सीख जाते हैं। आप देखिए बॉलीवुड में लोग अलग अलग तरह का फैशन का कपड़ा पहनते हैं और वो फैशन हमारे गांव तक पहुंच गया दोस्त। लोग अलग अलग कलर का हेयर करते हैं, डाई करते हैं, गांव सॉरी गांव तक पहुंच गया ये बात। दोस्त देख देख के हम लोग बहुत कुछ सीखते हैं। यस, ये सही बात है कि अच्छे चीज़ों को हम लोग कम सीखते हैं और गंदे चीज़ों को हम लोग ज़्यादा सीखते हैं। ये बात बिल्कुल सही है, मानते हैं इस बात को, लेकिन कम तो सीखते तो जरूर है ना। अपने आप को सेल्फ मोटिवेटेड रखना बहुत जरूरी है दोस्त। सेल्फ मोटिवेटेड तभी होंगे जब आप रेगुलर उस तरह के लोगों के संपर्क में रहेंगे। एक छोटा सा आपको स्टोरी बताते हैं। जैसे मान लेते हैं एक बदमाश होता है, ठीक है, एक बदमाश होता है और एक अच्छा होता है, दोनों दो दोस्त होते हैं, एक बदमाश और एक अच्छा। ए और बी। ए क्या होता है, गुड होता है, और बी क्या होता है, बैड होता है। ये बुरा होता है और ये अच्छा होता है। क्या होता है, एक बार बी जो है, जो गंदा आदमी होता है, अच्छे लोगों की संगति में चला जाता है, अच्छे लोगों की संगति में चला जाता है। कौन? ये गंदा लड़का। दूर से कुछ लोग देख रहे होते हैं और वहां पर क्या देखते हैं, अरे वहां पर सब तेज बच्चा लोग बैठा है क्लास में। क्या दिमाग में परसेप्शन बढ़ता है कि उस ग्रुप में जितने बच्चे बैठे होंगे सब तेज होंगे, यानी आपके बारे में तेज का कॉन्सेप्ट बना लिया जाता है। सोचिए हमारा दिमाग कैसे किसी भी चीज को इंटरप्रेट करता है।
लेकिन ये जो ए अच्छा बच्चा है, गलती से अनजाने में या जैसे भी हो गलत बच्चों के संगति में चला जाता है, मतलब ग्रुप में चला जाता है किसी कारण से, किसी भी कंडीशन में। कुछ लोग वहां से गुजर रहे होते हैं, देखते हैं अरे यार सबसे बदमाश बच्चा लोग का ग्रुप है, सारे बदमाश होंगे। सोचिए ए सबसे अच्छा बच्चा है और उसको लोग बदमाश बोल रहे हैं, और यहां बी गंदा बच्चा है, लोग इसको अच्छा बोल रहे हैं। कैसे दोस्त? ये हमारे दिमाग का परसेप्शन है, किसी चीज को हम लोग कैसे ले रहे हैं। ठीक उसी तरीके से अगर हम लोग अपने दिमाग को एक रेगुलर फीडिंग करते रहें, जब भी आप बोर होते हो, मेरी बात ध्यान से सुनेंगे दोस्त, जब भी आपको ऐसा लगे कि हम डिमोटिवेट होना शुरू हो गए हों, फटाक से आप क्या करेंगे, कोई एक अच्छे स्पीकर का, एक अच्छे मोटिवेटर का, एक अच्छी किताब जो भी आपको पसंद हो, या वैसे आपके दोस्त, आपके भैया, आपके दीदी, आपके गाइड, आपके मेंटर जो भी हों, उनसे एक बार बात कर लीजिए। डेफिनेटली आपको एक पॉजिटिव एनर्जी आपके अंदर में फील होगी और आप किसी काम को बहुत जोश में करेंगे। फिर उसके बाद क्या होता है ना दोस्त कि जैसे मेरी गाड़ी में पेट्रोल खत्म होती है ना, हम लोग फट से उसमें पेट्रोल डालते हैं, फिर गाड़ी मेरी चलने लगती है। गाड़ी में पेट्रोल फिर खत्म होने लगता है, फिर हम लोग पेट्रोल डालते हैं, फिर गाड़ी चलने लगती है। ये जो पेट्रोल है ना दोस्त, यही पेट्रोल तो यार मेंटरशिप है, यही पेट्रोल तो हमारा दिमाग का भोजन है, शरीर का भी भोजन है। शरीर के लिए खाने वाला भोजन चाहिए, दिमाग के लिए सुनने वाला भोजन चाहिए। अच्छी चीज़ों को सुनिए, अच्छे लोगों की संगति में रहिए, अच्छे अच्छे लोगों की बातें सुनिए, अपने आप को रिचार्ज कीजिए। मोबाइल को रिचार्ज करते हैं ना दोस्त, वैसे खुद को भी रिचार्ज करना पड़ता है, शरीर को भी और दिमाग को भी। दिमाग को रिचार्ज कीजिए। दिमाग अगर रिचार्ज हो जाएगा ना दोस्त, तो बहुत जल्दी आप राइज कर जाएंगे, बहुत जल्दी राइज कर जाएंगे। और sky is the limit for you, no one can stop you at any point of time, no one can can stop you. दोस्त इस बात को एकदम दिमाग में डाल कर रखिए, आपको कोई नहीं रोक सकता। स्काई इज द लिमिट, आप टच कर लेंगे स्काई को, अब स्काई जहां तक हो। इसलिए अपने दिमाग को हमेशा मोटिवेट करके रखिए, अच्छे अच्छे लोगों की संगति में रहिए, सेल्फ मोटिवेटेड रहिए। हमको लगता है दोस्त आपकी पढ़ाई में या आपके जीवन में कहीं पर भी आप ग्रोथ करना चाहें, आपको कोई नहीं रोक सकता। ठीक है दोस्त, लगता है आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो में अगर आपको कुछ भी लगता है कि हमको उस टॉपिक पे चाहिए कुछ, तो हम अपना इन्फॉर्मेशन आपका शेयर करेंगे दोस्त। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।